नमस्कार, ek news चौबीस देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रमुख पशुपति कुमार पारस के NDA से बाहर जाने की चर्चा जोर पकड़ रही है। हाल ही में इस संदर्भ में एक महत्वपूर्ण बयान जारी किया गया है, जिसमें संकेत दिया गया है कि पारस NDA गठबंधन छोड़ने की तैयारी में है। इसे लेकर राजनीतिक हलकों में अटकलों की बाढ़ आ गई है। पार्टी की ओर से बयान आने के बाद पारस ने अपने सरकारी बंगले को खाली करने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। जी हां, जिससे यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि NDA से उनका नाता जल्द ही टूट सकता है। आपको बता दें कि पारस के NDA छोड़ने की खबरों के बीच आरएलजेपी के एक बगावत की लहर उठती नजर आ रही है, जिसे लेकर उनके समर्थकों और पार्टी के भीतर भी खलबली मची हुई है। आपको बता दें कि आरएलजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल ने एक बयान में कहा है कि NDA ने उनकी पार्टी में कमजोर करने की कोशिश की है। उनका मानना है कि NDA में रहते हुए पार्टी की स्वतंत्र पहचान को चोट पहुंचाई गई है, जिसके कारण पार्टी को मजबूरी में यह कदम उठाना पड़ रहा है। अग्रवाल के अनुसार NDA गठबंधन के भीतर आरएलजेपी के साथ सौतेला व्यवहार किया गया है। जी हां, जिसकी वजह से पार्टी कार्यकर्ताओं में असंतोष बढ़ गया है। पार्टी की ओर से यह भी कहा गया है कि NDA के साथ रहने से पार्टी की पकड़ कमजोर हुई है, जो कि आरएलजेपी के नेताओं और समर्थकों के लिए चिंता का विषय बन गया है। आरएलजेपी के प्रमुख नेता भी इस मुद्दे को लेकर लगातार चिंतित रहे हैं और इसी मुद्दे पर उन्नीस और बीस नवंबर को बड़ी बैठक बुलाई गई है। इस बैठक में पारस कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं जो पार्टी के भविष्य की दिशा तय कर सकता है। वहीं आपको बता दें कि NDA से दूरी बनाने का फैसला पारस के लिए एक अहम मोड़ भी हो सकता है, क्योंकि वह केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं और रामविलास पासवान के बाद पार्टी को नई दिशा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे हैं। NDA के साथ उनका रिश्ता काफी पुराना रहा है, लेकिन पिछले कुछ समय से गठबंधन में उनके असंतोष की खबरें सामने आ रही हैं। वहीं पार्टी में अंदरूनी सूत्रों के अनुसार NDA से अलग होने के फैसले के पीछे कई कारण हो सकते हैं, या फिर यूं कहें कि कई कारण हैं। सबसे प्रमुख और मुख्य कारण यह बताया जा रहा है कि पार्टी को NDA के भीतर वह सम्मान और समर्थन नहीं मिला जिसकी उन्हें अपेक्षा थी। पार्टी को महसूस हुआ कि उसे गठबंधन में उचित महत्व नहीं दिया जा रहा है और पार्टी के हितों की अनदेखी हो रही है। इससे पार्टी के कई कार्यकर्ता और नेता नाराज हैं और पार्टी के भीतर असंतोष बढ़ता ही जा रहा है। पारस की इस आगामी बैठक में यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या वे NDA से अलग होने का अंतिम निर्णय लेते हैं या फिर किसी नई रणनीति के तहत आगे बढ़ते हैं। आरएलजेपी के इस फैसले का बिहार की राजनीति पर भी व्यापक असर पड़ सकता है, खासकर आगामी चुनाव के संदर्भ में। अगर पारस NDA से अलग होते हैं तो उनकी पार्टी का समीकरण बिहार की राजनीति में नए बदलाव ला सकता है। पार्टी कार्यकर्ताओं और समर्थकों के बीच भी इसी निर्णय का गहरा प्रभाव पड़ेगा और संभवतः नए राजनीतिक समीकरण उभर भी सकते हैं। तो कुल मिलाकर NDA से पारस का संभावित अलगाव आरएलजेपी के लिए एक नई राह तैयार कर सकता है।
तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news twenty four. धन्यवाद।